दोस्तों आज की इस वीडियो में हम ये सीखने वाले हैं कि कैसे आप phone pay wallet पर जो पैसा आपका add है उसको आप कैसे bank account में transfer कर सकते हैं वो भी बिना किसी charge के for example दोस्तों मान के चलो आपके wallet में 500 रुपे हैं और आपको इसको bank account में transfer करना है तो आप directly बिना किसी charges की पूरे की पूरे 500 रुपे अपने bank खाते में transfer कर सकते हैं और कैसे आपको करना है इस वीडियो को इन तक जरूर दिखीगा तब ही आप समझ पाएंगे Hello दोस्तों मेरा नाम नवीन है और आप देख रहें आपका अपना YouTube चैनल हमसे फेटेग तो चलते हैं डारक्तिव फोन की screen पर दोस्तों आप देख पाएंगे हम आचुके हैं अपने phone pay application के उपर और यहाँ पर मैं पहले आपको दिखा देता हूँ कि मेरे phone pay wallet में कितना पैसा add है और यहाँ पर देखीगा wallet है यह फोन पे का और यहाँ पर दोस्तों देखीगा current balance 4600 रुपे जैसे मैं आपको बताया था अब मुझे इसको निकालना है तो दोस्तों यहाँ पर दो अलग अलग तरीके हैं पहला तरीका मैं आपको बताने वाला हूँ free वाला जिसमें आपके एक भी पैसा नहीं कटेगा और पूरा का पूरा आपका पैसा transfer हो जाएगा जितना भी आप transfer करना चाते हैं दोस्तों इस वीडियो को जरूर देख लिजेगा तो देखीगा या दूसर तरीका यह है कि अगर आप फोन पे बिजनिस अकाउंट नहीं बनाना चाहते हैं तो आप किसी भी दुकान में जाएंगे जहां से भी आप सावान खरीदेंगे तो वहाँ पर फोन पे का बिजनिस अकाउंट हो अब ही मैं आपको एक्जांपल दिखाता हूं यह मेरे पास दूसरा फोन है और मैं यहां पर दूसरा फोन आपको दिखा देता हूं और यहां पर दूसरे फोन का मैं आपको फोन पे बिजनिस अकाउंट उपन करके दिखाता हूं यहां पर दिखीगा यह मैंने उपन किया और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि इसका मैं QR Code को open करता हूँ और यहाँ पर मैं आपको scan करके दिखाता हूँ अब मैं इसको barcode को open करता हूँ दुबारा से और अब मैं इसको scan कर लेता हूँ अब दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं कि scan हो चुका है अब मैं यहाँ पर जितना पैसा भेज़ूνगा, अब मैं यहाँ पर लिख दूँँगा लेकिन याद रहे कि एक दिन में इसकी 6500 तक की limit होती है तो यहाँ पर दिखीगा दूस्तों मैंने दोसुर पर amount यहाँ पर लिखा और यहाँ पर देखेगा phone pay wallet और cashback जो भी हमारा cashback का यह phone pay wallet का पैसा है यहाँ पर देखेगा automatically आ चुका है और 46 यहाँ पर balance दिखा रहा है और दोस्तों हम अभी transfer करना चाहते हैं तो 200 यहाँ पर हमने amount डाला अब हम इसको pay कर दोके देखते हैं और pay जैसे हमने किया अब हम आपको यहाँ पर दिखाते हैं कि क्या actual में यहाँ पर 200 रुपे transfer होंगे या नहीं होंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि 200 रुपे easily यहाँ पर हमारा phone pay wallet से transfer हो चुका है अगर दोस्तों आप यहाँ पर दूसरा method अपनाना चाते हैं तो दूसरा method यह है कि आप यहाँ पर easily क्या करेंगे gold को buy करेंगे और दोस्तों यहाँ पर आप दिखेंगे कि यहाँ पर आपको बहुत सारे option दिखते हैं और यहाँ पर दिखीगा आपको यहाँ पर buy 24 karat gold दिखता है, जैसे आप click करते हैं, यहाँ पर दिखीए दोस्तों आपको यहाँ पर gold खरीदने का option दिखता है, जैसे आप buy gold करेंगे तो जैसे दिखीएगा यहाँ पर आपने किया, और जितना भी पैसे का आपको gold खरीदना है आप यहाँ पर simple amount डालेंगे जैसे मैं यहाँ पर 100 रुपी का लेता हूँ और यहाँ पर देखीगा अब मैं यहाँ पर buy करता हूँ जैसे मैं यहाँ पर buy करूँगा अब दोस्तों आप देखीगा यहाँ पर देखीगा 100 रुपी का मैंने gold लिगया और अब मैं यहाँ पर 100 रुपी यहाँ पर देखीगा wallet से कड़ जाएगा अभी मैं इसको buy करता हूँ जैसे मैं इसको buy किया अब यहाँ पर देखीगा आसानी से हमारा जो payment है easily हमारा phone पे wallet से हो जाएगा यहाँ पर हमारा easily payment हो चुका है अब दोस्तों इस gold को हम sale करेंगे 24 घंटे बाद यानि कि अगर आपने अभी gold लिया है तो इसको आप 24 घंटे बाद ही sale कर पाऊगे और दोस्तों sale कैसे करना है चलिए मैं आपको भी दिखा देता हूँ अल्रेडी मैंने पहले भी 100 घंटे का gold लिया हुआ है तो यहाँ पर मैं दुबार जाऊँगा buy 24 karat gold पे और यहाँ पर दिखेगा आपके सामने more options दिखेगा आपको यहाँ पर click करना है और यहाँ पर आपको sell gold करना है दोस्तों यहाँ पर थोड़ा सा मैं आपको बता दू कि यहाँ पर आपको GST का जो amount होता है जो आपका tax लगता है करींदे पर वो आपको return नहीं मिलता है तो इस चीज़ का आपको ध्यान लग रहा है मानके चलो मैंने अभी 100 घंट का gold लिया और 100 रुपे का मैंने पहले ही खरीद के दिखाया था ताकि मैं आपको असानी से दिखा पाऊं कि sale कैसे करना है अब दोस्तों मानके चलो कि मुझे यहाँ पर देखीगा अब अगर यहाँ पर 100 रुपे का gold लिया खरीद करता हूं तो यहाँ पर थोड़ा सा मुझे loss होगा 8 रुपे का यानि कि अगर मैं 100 रुपे का gold खरीता हूं तो यहाँ पर मुझे 22 रुपे ही मिलेंगे लेकिन जो पहला वाला तरीका था वो ज़्यादा फाइदे मन्द है तो दूसरा तरीका भी मैंने इसलिए आपको बताया था कि अगर आप चाहो तो दूसरा तरीका भी यूज कर सकते हैं जैसे मैंने sell किया और जैसे sell करेंगे तो यहाँ पर होगा क्या कि आपका यहाँ पर gold sell हो जाएगा तो इस तरीके से आप दू तरीके से phone pay wallet से पैसा निकाल सकते हैं आई होप दूसरा आपको समझ में आ गया होगा कि कैसे आपको phone pay wallet से अपना money को bank account में transfer करना है अगर आपको वीडियो helpful लगा हो इस वीडियो को like जरू करें और अपने दूसरा रूकरी साथ भी इस वीडियो को जरू से करें अगर दूसरों आपका कोई सवाल है, question है तो आप comment कर सकते हैं या फिर आप directly मुझे Facebook, Instagram पर message कर सकते हैं जहां पर मैं कूसिस करूँगा आपका reply देने की तो चलिए दूसरों जल्दी मिलते हैं कुछ इंट्रस्टिंग और नए वीडियो के साथ में तब तक आप लोग अपना ध्यान रखेगा, so thank you